अदिवे आज योगदीन के लिए भी त्पुकि मेरा मन था योगदीवस हम किसी एक योग के लिए जिन्होंने अपना जीवन दिया है उनका स्वाधत करते हुए अपनी योगदीवस मना है और साथ में श्वाल के साथ में एक मोती की माला हम लाए थे उनके लिए और मैंने लाई तो मतलब यह असर नहीं होगी ओरिजनल जो आपको दिखाई भी दे रहे होगी यहां से धूप में यह अनमूल है तो यह माला हम सब की और से इनको गले में पहना रहें और इसको बान के भी रख रहें इसकलन की दान के साथ प्रवेश द्वार से जो भी व्यक्ति आदनी अंदर आएगा मेरे लिए वह भगवान है उसकी पुझा यहां पर होगी उसको खुश रखने की कोशिश होगी यह पूरा क्षेत्र मंदीर है जो ओल कंपोंड आप देख रहे हैं यह पूरा मंदीर ही है और यहां की देवता यह आने वाला अतिति है जो भी व्यक्ति यहां पर आएगा मेरे लिए भगवान के समान है वही भगवान है वो खूश रहे प्रसंद न रहे उसके लिए मैं कुछ करू यही मेरी पूजा होगी मेरी साधना होगी तो आप सब के लिए यह जो धाम है वो ओपन है मैं आपके स्व दहिव कुटुम्ब कम का भाव निर्मान करने के लिए मैं जितना हो सके इसका उपियो करने की मैं कोशिश करूँगा क्योंकि यह जो है यह मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है मेरा एक सपना था मैं जो इनसान है हमारे सभी धर्मों ने शासरों ने वेद महापुरान उपनिशद सभी हमारे ग्रंटों ने संतों ने संप्रदायों ने एक ही बात कही कि जो जिन्दा आदमी है न वही भगवान है भगवान ने भी कहा कि यह सब मेरे ही स्वरूफ है मुझ में राम तुझ में राम सब में राम समाया है करलो सभी से प्यार जगत में कोई नहीं पराया है एक कही मा के बच्चे हम सब एक ही पिता हमारा है फिर भीन जाने किस मुरख ने लड़ना हमें सिखाया है मुझ में राम तुझ में राम सब में राम हम सब में एक ही राम है आकमा राम हम सब एक है तो इस भाव को जगाने के लिए हमेशा अलग-अलग इस तरह का आयोजन यहाँ पर मैं करूँगा भविश्य में कोशिश करेंगे कि जल से जल सचिन जी के द्वारा यहाँ पर प्राकूर्तिक चिकित्सा का एक सिबीर मैं आयोजन करूँ तो इस प्रवेश द्वार से जो भी व्यक्ति आदनी अंदर आएगा मेरे लिए वो भगवान है उसकी पुझा यहाँ पर होगी उसको खूश रखने की कोशिश होगी यह पूरा ख्षेत्र मंदीर है जो ओल कंपूर्ण आप देख रहें न यह पूरा मंदीर ही है और यहाँ की देवता यहाँ आने वाला अतिती है जो भी व्यक्ति यहाँ पर आएगा मेरे लिए वो भगवान के समान है वो ही भगवान है वो खूश रहे, प्रसंद न रहे, उसके लिए मैं कुछ करूँ. यही मेरी पुजा होगी, मेरी साधना होगी. तो आप सबके लिए यह जो धाम है वो ओपन है. मैं आपके स्वास्ते के लिए, आपके खूशी के लिए, समाज को देश को जोड़े रखने के लिए. एक दूसर यह जो है यह मेरा dream project है मेरा एक सपना था मैं जो इनसान है हमारे सभी धर्मों ने शासरों ने वेद, महापुरान उपनिशद सभी हमारे ग्रंटों ने संतों ने, संप्रदायों ने एक ही बात कही कि जो जिन्दा आदमी है न वही भगवान है भगवान ने भी कहा कि यह सब मेरे स्वरूफ है मुझ में राम, तुझ में राम सब में राम समाया है करलो सभी से प्यार जगत में कोई नहीं पराया है एक ही मा के बच्चे हम सब एक ही पिता हमारा है फिर भीन जाने किस मूरख हने लड़ना हमें सिखाया है मुझ में राम, तुझ में राम, सब में राम हम सब में एक ही राम है आक्मा राम हम सब एक है तो इस भाव को जगाने के लिए हमेशा अलग-अलग इस तरह का आयोजन यहाँ पर मैं करूंगा भविश्य में कोशिश करेंगे कि जल से जल सचिन जी के द्वारा यहाँ पर प्राकुर्तिक चिकित्सा का एक सिबीर मैं आयोजन करू पास से छेदी तबी हमारे चेरे पर हसी आती है जब फोटोग्राफर सामने आ जाये तो हम हसते हैं मैं तो मानता हूँ तबी भी नहीं हसते हैं तबी भी हसने के एक्टिंग होती है क्योंकि हमारी वो फोटोबात में हमें बताती है तू एक्टिंग कर रहा है तू हसनी रहा है तो हमारी जो ह हसी है, वो हमारे जीवन में से गायब हो चुकी है और हसी भूल जाने के कारण, हसी छूटने के कारण हमारे फसी ने छूट रहे है हम जी नहीं पा रहे है तो जरूरी है हम हमारे जीवन में इन सारी चीजों को involve करे और इस तरह से जीवन को जीने की कोशिश करे जो भी आप काम कर रहे हो, जो जॉब करते हो, आप कोई आप दंदा करते हो, किसान हो जो भी आपका काम है, विद्यारती हो, आप पढ़ रहे हो तो सारी चीजों में एकागरता की जरुरत होती है दुसरी बात की उस काम को करते समय एकागरता दुसरी बात उस काम को करते समय आनन्द आना चाहिए तो ये आनन्द के साथ करते हो खुसे के साथ करते हो मर्जी से करते हो या एकागरता से करते हो तो उसका result भी आता है और वो एकागरता और वो प्रसन्नता योग से मिलती है इसलिए योग का दुसरा आर्थ है जोड़ना हमारे खुशी के साथ हमें योग जोड़ता है भोजन एक साथ में परिवार का होता था ज्यादा से ज्यादा शाम का भोजन तो परिवार साथ में करते थे सुबह का चलो थोड़ा इदर उदर सब की जिम्मेदारिया थी लेकिन शाम का भोजन पूरा परिवार साथ में लेता था साथ में लेने का कारण क्या था कि जैसे साथ में भोजन के लिए बैठे और घर में पास से छे लोग है तो छे लोगों में से साथ में बैठ कर छे लोग भोजन पा रहे है और भोजन करते करते ध्यान में आ जाता है कि हमारे परिवार का एक सदश ठीक से भोजन नहीं कर रहा नाराज दिखाई दे रहा है फड़ा परेशान है तो बाकि 5 लोग उसको पूछते थे कि परेशानी क्या है आपको चिंता क्या है कूछ तो गरबड है तो फिर वो कह देता था बोल देता था तो साथ में भूजन करने से पता चलता था परिवार में कौन सुखिय दुखी है इसको क्या परेशानिय पूछा जाता था आज मैंने मानता कि किसी को पूछा जाता है कि कैसे हो तो बहुत सारी दिक्कते हमारी सारी लाइफ स्टाइल चेंज हो चूकी हम असना बुल गए जैसे कि सचिन जी पूछ रहे थे हम असने कब है चेहरा कब प्रसन लगता है तो आपने कहा कि जब हम खुश होते तब अच्छा लगता है खुश कब होते हो मैं तो मानता हूँ हम लोग तभी खुश होते बस तभी हमारे मुख पे मुसको अराट आती है जब फोटोग्राफर सामने आता है तो जरूरी है कि हम अपने करमों को इमानदारी से करे और करमों को इमानदारी से करने के लिए अपने आपको स्वस्थ रखे और अपने आपको स्वस्त रखने के लिए जो यहाँ पर चर्चा हुई जो आसन प्रानायाम बताए गए उनको निरंतर करने की हम कोशिश करे क्योंकि योग बस हम समझते हैं कि हमने कुछ आसन कर लिए प्रानायाम कर लिए तो योग हो गया योग का जो असर है वो शरीर पर ही नहीं तो योग का असर मन पर भी होता है योग चित्तवुत्ती निरोध कि हमारी चित्तवुत्ती जो है वो भी शान्त करने का काम इससे होता है मन की भी प्रसन्नता इससे बढ़ती है तो जरूरी है कि हम इस तरह का योग करे अंदर से भी बाहर से भी हम चिंता मुप्त होने की कोशिश करे चिंता इसी दाकिनी काट कले जा खाए वेद विचारा क्या करे कब तक दवा कि लाए आपको सारी दवाई मिलेगी मेडिकल में चिंता की दवाई में मिलती तो चिंता की दवाई जो दो गहंटे से बैट कर हम यहाँ पर जो अनुशासन में जो प्राणायाम योग कर रहे है वो उसकी अवशदी है प्रधान माना गया कि हमारे कर्म हम इमानदारी से प्रामानिकता से करें प्रकृती ने संसारे हम सबको अलग-अलग जिम्मेदारियों को दिया है उन जिम्मेदारियों को करते रहना इमानदारी से करते रहना निश्टा पुर्वक निश्काम निश्वार्त भाव से करते रहना यह भी योग है और उन कर्मों को जिम्मेदारियों को बगएर ठके, बगएर रुके, बगएर आलस किये अगर हम करते हैं, अगर करना है तो उसके लिए शरीर का स्वस्त रेना जरूरी है अगर शरीर स्वस्त है तो उन जिम्मेदारियों को बहुत आसानी से आलस के बगएर हम कर सकते हैं, तो उन कर्मों को जिम्मेदारियों को निभाने के लिए क्योंकि ठकना, हार जाना, हार मान लेना, रुख जाना, इसे हम अपने कर्मों को न्याय नी दे सकते, जिम्मेदारिय को निभाने के लिए जरूरी है इमिनीटी पावर को बढ़ाना ऐसे करो ताली आज़े कि अधसे ये जगॉवटती आज़े एप सरी को ईह के लाव एकांदी को औहा हुई घप संदोगो इंढ वस खकी लोग्या प्रव यार्ण के कह लो गह वसे घर के लिए्चिए हṁओ "'ाउग tabs' हुण कि एक अनुस अंदान में पाया गया कि जितने भी पागल होते हैं उनको तीन बिमार्या नहीं होती ब्लेट पेशर डायबेटेज और अधैरो और नीन अचा वो पागल लोग खूश रहते हैं कि दूखी रहते हैं तो तोड़े दे पागल बनने ते तिन विमार्या टीक रहते दिक्कत क्या है तो रहो सुबर पागल हसी कैसे हैं तो पूरी एक्सरसाइज रहती है एक गंटे की एक्सरसाइज और पांच मिट की पागल हसी बराबर है तो इसमें खुशे भी प्रसनेता भी आनंद भी और बीमारी का इलाज भी है तो उठाओ हाथ और जो से सौस भीचो प्रसनेता भीचो सौस को रिजाश होड़ते की है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ हुआ है व्ß, व्व, व्व, उ्व, व्व, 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 व् up, व् वो, व, वße व, व il व, व, व व वज matière की की। पस्तियाशन मतलो गुस्सा ने कर लाता तो गुस्सा ने आता एक साथ करेंगे चलो स्वास्कीतू जी बाहर करो जी बाहर करना है बहुत बढ़िया आराम कर लें पेट के बल लेट जाए बनाये और इसे पेट के बल你就ि Till के थे सो फिर tag के लिए नियुट सौजाओ करो जारा हमेरे आराम करो पेट के बल ठंड़ी हवा का अपनी प्रीड पर सूरी की साथि Connecticut करनभाव retention सुर्ण से तुल्ला किये गई है सूरी की किर्णों के सुबह के सुर्णीन किर्ण है तो सोने के समान है और उपर उठाए सामने की तरफ उठाए कर दर को पिछी की तरफ में के जाए श्वास तमास तमा कवख खासी ब्लेड फेसर डाइबिटेज पिछी की तरफ में नीचे की तरफ आए टुट्टी को निचे लगाए मस्टिश को निचे लगाए फिर श्वास थीचते वे धीर जिरे वापस उठे भुजंग भुजंग में तब साफ सर्फ इस नेक्ट पॉजिव बलते इसको शिंगिश में देरे हल्का को पिछी तरफ जाए वास थाली करते हुए पिछी जूके थोड़ा साँ आप दो कि अच्ट वाजा दे लिए। टीन बार कम से कम एक आसर प्वू करना चाहिए कि यह योगी श्रसन के लाता है इसको बहुत निपूर्दा के साथ में करेंगे तो इसको इस तरह से करना है सुने समझे फिर करें कुछ दिर रोको कि अब छाती में स्वानस काली करो पेट मेंसे स्वानस खाली करो अब पेट को अंदर पुढ़ा फिछका लो पेट अब गटा वना लो इतना स्वानस खाली करो आसन करसे समय बहुत बढ़ी आप हाथों को पिछ टिकालो आकाश में देखिया आज भगवाने कुछ सा रंग भरा है कुछ सा चित्र बनाया है बहुत सी बार हम बहुत बहुत सी बार ने हमेशा हम ब्योशी की तरह जीवन देते हैं अभी आकाश को नहीं देखते कि कुछ सा रंग है आज इसमें केसे बादल आये आज आस पास के पेड़ पोधो को महसूस नहीं कर पाते हैं हवाग की धंडग, शितलता, गर्महाट को महसूस करें यही प्रकति के साथ में जोड़ने का क्रम को ही योग बोलते हैं प्रकति के साथ में मन को जोड़ना यह भी योग है आई अगला आसन करेंगे दोनों पेरों को फिला लेजिए इस तरह से फिला लेजिए दोना हाथों को सामिच दर फिला लेजिए झाल झाल परिशान हो जाता है एजि पेर की उंगली कट जाए तो पुरा सरी परिशान हो जाएगा चलनी पाएगा वेत्ते तो हर शरी का ध्यान डगना हमारे जिम्मेदार होती है आईये पेर की अंगलीयों का ध्यान करेंगे इस तरह से बेड़ जाए और पेर के अंगलियों को दबाएं और पेर के अंगलियों को बाहर की तरफ खोले कि यह पेर के अंगलियों को याम कर रहे हैं दबाईये पूरा श्वास खीचे और पेर के अंगलियों को पूरा दबाईये सुकृडिये और फिर धीरे इसको दिला छोड़िए एकने में बहुत छोटा असन है पर इसका असर आपके मस्तिश्च तक होता है अब पेर के पंजो को सामने की तरफ जैसे कपड़े को निचोड़ते हैं उसी तरह से ये शरी को निचोड़ने वाला करम होता है देखेंगे आप पेर आपके जमिन पर है उपर के इसको आप पिस्ट कर रहे हुए जित आप गुमा सकते गुमाए हलका सा रोके फिर उसी तरफ आ नहीं से तीन आसंटो ज़िए आप करते रहेंगे तो कॉमरा का कभी निय Dalg Alone ऐसे बहा की ऐसे जादा अ को इस हूं कर चाहि तरहा है इस श्athyक नाम है क्या एक नाम किई पटी शकर्सक्री पिले कि आसन का नाम कि दूसरी आसन का नाम कि ठुब करना है कि पिश्वास कि पिश्वास के ऊपर फिचाओ दो एक दो तीन चार पांच हाले करतें दूसरी दुश्वास को इस आसन का नाम है तीरियक तड़ासर रिलीज हाथ निश्टी लियाए कंदों में हलका सा दर्द हुआ है इस पिश्वास करके ठिक कर लेजिए और से लोग सोच रहेए कि कहां फस गया आज है पांच ठेल साथ आठ नो दस फिश्वास फिचते ओपर की तरफ पिचाओ दीजिए पांच से किंती किनेंगे श्वास की चोग पांच छे साथ आठ नो दस फिश्वास पूरा खाली देजिए साइड से जुपना है आगे नहीं जुपना है दो तीन चार पांच असर पे रखें ये एक बार हुगा इसको कम से कम तीन बार अलिक्तम पांच बार करना चाहिए फिश्वास कीचे श्वास खाली करके दूसरी दरफ जुके जुके पूरा साइड पे खिचाओ होगा तना होगा हलका सा पैसीना भी आएगा चार पांच उपर खिचाओ दे एक दो तीन चार पांच खाली करें उसी तरफ जाए एक दो तीन चार पांच ते आपको याद रखना है घर पर जाएंगे आप पूछना कि यह नोवे अंतराश्टी योग दिवस में कौन सा आसन सीखा था तो बुले ताडाशन सिखा था था घर पर जागत नहीं यह एसा एसा किया था एसा एसा नोवे था इया था न नाम याद होना चाहिए झाल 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 झाल